चानिस चानलीस अजार लोगों की नेली और ये चानिस बच्चे एक क्लास में नहीं जो विचारे ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं ठंड पढ़िया तो छुटी, गर्मी पढ़िया तो छुटी, बारिश पढ़िया तो छुटी किसी भी देश की प्रगती के लिए सबसे आवश्यक तत्व है शिक्षा आज जितने भी विक्षित देश हैं वे सब इसलिए विक्षित हैं क्योंकि वहां की शिक्षा कस्तर सबसे उचा है जहां सिक्षादर शत प्रतिशत है पिछले दो साल से अधिक समय से कुरोना वाइरस ने दुनिया भर में कहराम मचा रखा है जिसका खाम्याजा न सिर्फ लोगों को अपनी जान गवा कर देना पड़ा पलकि उसका दुश प्रभाव, देश की उन्नती, व्यापार और अर्थ विवस्था आदी पर तो पड़ा ही साथ ही उसका सबसे ज़्यादा खाम्याजा बच्चों की सिक्षा को भगतना पड़ा आज भी कोरोना वाइरस की टीसरी लहर समुचे विस्व को अपनी चपेट में लिये है दुनिया के कई देश कोरोना वाइरस की गिरफ्त में हैं लेकिन वहां के बच्चे सिक्षा से वंचित नहीं है कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए स्कूल पराबर खोले जा रहे हैं लेकिन वही अगर हम भारत की बात करें तो भारत में सबसे पहले स्कूल ही बंद किये जाते हैं क्या बाजार में शराब की दुकानों पर या चुनावी रेलियों में कोरोना का कोई असर नहीं होता। इन दिनों उत्तरप्रदेश समेत कई राज्यों में विधान सभा चुनाव हैं। WHO और EC दोनों ने चुनाव परचार के दौरान COVID-19 प्रोटोकॉल का सकती से पालन करने का आदिश दिया है। लेकिन परदेश में कोरोना के नियमों को ताक पर रख कर चुनाव परचार तो सेकड़ों हजारों की भीड के साथ जारी है। और दूसरी तरफ जो स्कूल COVID-19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए शोशल डिस्टेंसिंग, सेनिटाइजेशन जैसे सभी नियमों को ध्यान में रख कर बच्चों की सिक्षा को सुचारों रूप से चलाना चाहते हैं उन्हें बंद कर दिया जाता है। अखरी और किसी का ध्यान क्यों नहीं जाता। सिक्षा को जरूरी क्यों नहीं समझा जाता। जब हमारी टीम ने जमीनी स्तर पर जाकर इसकी जाच की तो एक और अजब कहानी सामने आई। जहां प्राइवेट कोचिंग सेंटर बिना किसी एहतियात के भीड के साथ धडल्ले से चल रहे हैं। लेकिन अब सवाल यह भी उठता है कि अगर सभी प्रकार के सेक्षिक संस्थाएं बंद करने के आदेश हैं तो यहादेश कोचिंग संस्थानों पर क्यों लागू नहीं होते हैं। इसको लेकर जब हमने फिरोजबाद प्राइवेट स्कूल एस्सोशेशन के अध्यक्ष डॉक्टर मयंग भटनागर से बात की तो सुनिए उन्होंने क्या कहा। हैं वो इन कोचिंग सेंटर्स की वजए सही नगर्न होती जा रहे हैं। और सदेव सारे स्कूल संचालक यही इलजाम छेलते हैं कि वहाँ पढ़ाई नहीं होती है। सचाई यह है कि कोचिंग सेंटर्स के अंदर ना तो कोई भी उनके उपर कड़ाई हैं ना अनुशासन हैं। इसलिए लड़के और लड़कियों के बीच में एक खुली छूट दे दी जाती है। बहुत कम समय के लिए वो पढ़ाते हैं और जिस समय वो पढ़ाने जाते हैं उससे कम जो एक घंटा पहले यह कौन घंटा पहले लड़के लड़की आते हैं और आपस में बहुत बाते कर पर दोसरी चीज जहां सरकार की बात रही तो सरकार किसी भी देश की आर्थिक प्रगरती सिर्फ उसकी शिक्षा से ना पी जाती है। उसकी रोजगार कितने हैं उसके देश के अंदर उससे ना पी जाती है। लेकिन यहां तो पिछले दो साल से सबसे बड़ा जो उन्होंने एक अटैक पॉइंट बना रखा है वो सिर्फ स्कूल्स हैं। पहरे दोर में 700 बच्चों को मेरे यहां वैक्सीन लगी एक ही दिन के अंदर। दूसरे पर्सो आयुजट किया गया कैम्प जिसमें लगबग 500 बच्चों के लगी तो लगबग पूर रूप से हमारे बच्चे बच्चों को वैक्सीन लग चुकी है। उसके बाद भी विद्याले ठंड के नाम पर बंद कर दिये गए कि 23 तारिक तक विद्याले बंद है। हो सकता उसके आगे भी भाएं 6 तारिक से पहले 16 तारिक तक, 16 से 23 तक अब 23 से 31 तारिक तक इस तरीके से सबसे ज़्यादा स्कूल हो क्योंकि स्कूल उनको रवेन्यू नहीं देते हैं। इसलिए उनका टार्गेट पॉइंट सिर्फ स्कूल है। और ये कोचिंग संचालक जो है, वो कहीं न कहीं, कहीं न कहीं प्रिशासन तक पहुँच रखते हैं। मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा। लेकिन फिर ये कोचिंग सेंटर्स के उपर उतनी कड़ाई क्यों नहीं होती जितनी स्कूलों पे होती। स्कूलों का मुख्य उत्देश क्योंकि वो अगर रिजल्ट ओरिएंटेड हैं, वो रिजल्ट देंगे तब वो आगे बढ़ेंगे। और आप उठाके देख लिए, कई कोचिंग के अंदर तो कोटा में जो बच्चे टॉप करते हैं, पूरे ग्यारा महीने वहाँ पढ़ते हैं, और मात्र जब वो यहां पे एक महीने के लिए अपने घर पे आते हैं, तो यह लोग खूब पैसों का प्रलोबन देगी। दो दो तीन तीन चार चार लाग रुपए उनको दे कर यह कह देता है कि तुम कहो कि तुमने यहां से कोचिंग ली और उन बच्चों का सकसेसरेट दिखा देते हैं, तो क्या यह पूर्ण इमांदारी से कारी कर रहे हैं, बच्चों के भविश उज्वल करने का कारी कर रहे ऐसे कई कोचिंग सेंटर्स हैं जो यह कर रहे हैं और बकाइदा प्रशासन ने रगे खाथ एक कोचिंग को पकड़ा था जो बच्चा क्लियर भी नहीं किया था जसने आई हैटी उसको उन्होंने अपने हंकर टॉपर दिखा दिया था वो यही भूल गए कि बच्चे ने कौल प्रशानक देंगे उस मानकों के अनुरूप हम बच्चों को बुला कि कम से कम एक गुरू शिष्य परंपरा को बंद करने का प्रयास ना करें गुवर्मेंट ऑनलाइन एप्स को प्रात्मिक्ता दे रही हैं वेक्सिन लाने से पहले उसके पचासों ट्राइल हुए लेकिन ऑनलाइन पत्ति को लगाने से पहले एक भी ट्राइल ने हुआ किसी को नहीं पता था कि ऑनलाइन एड्यूकेशन कैसे चलती है भारत देश एक संस्कृति का देश है जह गुरू शिष्य परंपरा है अब गॉर्मेंट का पूरा-पूरा जोर है जैसे बैजूर्स को हो रहा है कि जैसे हमने आईडी दी बच्चों को आईडी दी अगर किसी बाहर की लड़के ने जो आवारा टाइप के हैं उस दोस्ती में उसने आईडी पता कर ली बच्चे की तो चलती क्लास में जो शिक्षिका पढ़ा रही है उसमें वो एंट्री कर लेता और मां बहन की गाली देता है अब शिक्षिका इतनी शर्मसार होती है जब तक वो उसको निकालती है तब तक बच्चियों के सामने इतनी बद्दी बद्दी गाली आती है जिसका कोई मतलब आप कोई जवाब नहीं दे सकता क्योंकि ये ऑनलाइन पदती है उसके अंदर एंट्री किसी की पॉसिबल हो सकती है सर स्कूलों के लिए सरकार से आपकी क्या अपील रही है मेरी सरकार से यही अपील रहेगी कि बच्चों को इस्कूल आने दें मैं तो सीधे कोश्यन करता हूँ कि एक क्लास में उनको चालिस बच्चे मन्जूर नहीं है 40,000 लोगों की रैली कर्वाते हैं और अभी लिय का या निव नियूस आई है एक जो अभी बनी परसो आ जो नियूस कही गई है वह यह कहाई कि आड यूपी में कॉरणा के केसिस कम हुने स्कूल खोलने के ली तु हुए तो क्या ये सिर्स आरथिक शेक्षिक प्रगति किसी भी देशू की इन रैलियों से होगी बिना मानक के कोई मासकिंग नहीं कोई सोचिल डिस्टेंसिंग नहीं कि जिस तरीके से ये शिक्षा को बिल्कुल दूमिल करने का प्रयास किया जा रहा है अगर सरकार वाकई समुचित कदम उठाए और बच्चों को स्कूल लाने में प्रात्मिक्ता दे और बच्चों के एक्जाम्स प्रॉपर करवा है मुल्यंकन भी बिल्कुल प्रॉपर नहीं हो पारा इन्होंने बोर्ड एग्जामिनेशन भी पिछले सानों के आधार पे कर दी यह एक बहुत बड़ा ब्लंडर है जहां एक जो टॉपर बच्चा है वो भी बिल्कुल मीडियो कर बच्चे के समक उठा के रख दिया अब बच्चे ने जिसने बहुत मैनत करी उसके भी वही मांगस आ रहे हैं जिसने बिलकुल मैनत नहीं करी उसके भी वही मांगस आ रहे हैं गदे गोड़े को सब को बराबर कर दिया तो ये ये वाकई एक देश के लिए बहुत ही बुरी चीज़ है कि बच्चों के अंदर competitive feeling खतम हो उस feeling को दुबारा लाना चाहिए बच्चों को education के लिए प्रोट सहित करना चाहिए खुले आम डबलु हो ने वर्ल हेल्ट और्गनाइजेशन ने ये कह दिया है कि अब स्कूल बंद करने का कोई औचित नहीं है दुनिया बर में ये प्रचलित हो रहा है दस हजार क पर दे आ रहा है फिर भी कैलिफॉर्णिया के अंदर बकाइदा पूरे स्कूल स्कूल जा रहा है नोटली इन कैलिफॉर्णिया एले कैलिफॉर्णिया एंड डिफरेंट स्टेट्स औफ युए उस वह बें प्रात्मित्टा दी जा रही है शिक्षा को लेकिन यहां सबसे उदा सिंथा शिक्षा के प्रती है बाकी रैलीज के लिए बुरी तरह एक दल का विक्ती दूसरे दल में गुज़रा है राइनितिक रैलियां कर रहे हैं जाती धर्म को प्रात्मित्टा दे रहे हैं लेकिन जो इन सब बुराईयों को दूर करती है वह शिक्षा उसको आखर कल को डॉक्टर्स बनेघे एडिटेंट लेकिन बिना ग्नकिश वो नहीं जानेंगे कि उन्हें क्या treatment देरा थक्तकारथा उसी दिशा को दे रही हमारी माहंने है संचालगों की हमें मानत दीजे हमें थर्मल सकेणिंग गेट पर हम करें उस के बाद Oximeters से हम उनकी entry लें, classes के अंदर एक निश्चित संख्या रखें, दूरी रखें, as well हम उनको बकाइदा तीन-तीन दिन स्कूलों में बुलाएं, लेकिन हर बच्चे को बुलाएं, हर class के बच्चे को बुलाएं, कभी ये सिर्फ इंडिया में होता है, कि अरे बहुत ठंड है स् गर्मी के मौसम में गर्मी नहीं होगी, तो क्या होगा, आप देखिये Russia में, minus 32 degree Celsius पे भी बच्चे स्कूल जाते हैं, गर्मी के अंदर भी दुबई में 60 degree Celsius पे भी बच्चे स्कूल जाते हैं, वहां कोई बंद नहीं करता हर जना जानता है कि शिक्षा की क्या importance है, लेकिन य बाकिके तो और सारे जितनी हमारे जितने भी महापुरिश है उनकी याद में तो छुट्टी ही छुट्टी इन सब को मिलाके शिक्षा की छुट्टी हो रही है एक तरह से मैं आग्रह करना चाहूंगा सरकार से कि क्रप्या इस तरफ देखे नहीं तो वो दिन दूर नहीं जब भारत देश बिलकुल शेक्षिक तोर पे समात तो जाएगा लेकिन अब सवाल यह भी उठता है कि अगर क्या कोचिंग संचालक और रैली करने वाले नेता मौसेरे भाई ह इन्हें लोगों की जान की कोई पर्वा नहीं है और ना ही किसी के आदेश की चिंता है इस ओर प्रिशाशन का ध्यान क्यों नहीं है आज आप प्रवा मंतरी नरेल मोती के एक दिन का खर्च सिंधियो परिवार की संपत्ति के बारे में जानकर अमभानी और अडानी के भी होशख़ा हो जाएगे क्या आप जानते हैं कि आर्भी आई पुराने और कटी-फटे नोटों का क्या करता है और अगर अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री की मौत हो जाए तो उसके dead body के साथ क्या किया जाता है ऐसे ही interesting और मज़दार facts और news पढ़ने के लिए KIA news app डाउनलोड केजे